Hello to all and a very warm welcome to our YouTube channel. आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक अभिनंदन और स्वागत। डियर स्टूडेंट्स, आज मैं आप लोगों को प्राध्यापक स्कूल शिक्षा परीक्षा 2011 का बायोलॉजी का पेपर सॉल्व करवाने वाला हूं। तो जितने भी मेरे न्यू कैंडिडेट हैं उनके लिए ये पेपर काफ़ी इम्पोर्टेंट है। उनको परीक्षा की गहराई पता चलेगी कि आरपीएससी किस प्रकार के प्रश्न करती है, उन्हें एक आइडिया लगेगा कि किस प्रकार के प्रश्न जो है वो बायोलॉजी के पेपर में पूछे जाते हैं। तो आइए स्टूडेंट्स, हम शुरू करते हैं इस पेपर को। सबसे पहला प्रश्न है हमारे पास, who propounded the theory of natural selection, या प्राकृतिक वर्णवाद का सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया था? तो नेचुरल सिलेक्शन थ्योरी जो है वो आपकी चार्ल्स डार्विन के द्वारा दी गई थी, बिल्कुल आप ध्यान रखेंगे। और इनकी पुस्तक का नाम था ओरिजिन ऑफ स्पीसीज, जो कि अट्ठारह सौ उनसठ में आई थी। तो ये सन भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है, बिल्कुल आप लोगों को याद रखना है, origin of species by means of natural selection, जिसमें उन्होंने नेचुरल सिलेक्शन के बारे में बहुत सारी चीज़ें डिस्क्राइब की थी। Cartwheel structure is exhibited by, जो कार्टव्हील है गाड़ी के पहिए जैसी संरचना है, वो आप देखेंगे चारों ऑप्शन में से, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा सेंट्रियोल में कार्टव्हील स्ट्रक्चर या गाड़ी के पहिए जैसी संरचना पाई जाती है। डायरेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री की आगे हम बात करते हैं। Mitochondrial clouds are found in, mitochondria के बादल पाए जाते हैं, किसमें पाए जाते हैं? तो माइटोकॉन्ड्रिया के जो बादल है वो ओवम में या अंडाणु में मिलेंगे, और स्पेशली एम्फीबियन ओवम में ये पाए जाते हैं। तो बिल्कुल आप लोगों को याद रखना है। एक फ्रॉग है जिनोपस, उसके अंदर ये बहुत अच्छे तरीके से दिखाई देते हैं माइटोकॉन्ड्रिया के बादल। The site of fertilization in woman is, स्त्री में निषेचन स्थल होता है। तो जो निषेचन होता है वो फेलोपियन ट्यूब में होता है, और फेलोपियन ट्यूब के भी एम्पुला वाले भाग में आप लोगों को याद रखना है निषेचन होता है। The fusion of male and female gamete. Choose the odd one, आपको विषम का चुनाव करना है, असंगत का चुनाव करना है। तो हम देखते हैं जब एक एम्ब्रियोसेक की बात करते हैं तो एम्ब्रियोसेक में न्यूसिलस माइक्रोपाइल होते हैं, यानी ये तीनों तो सिमिलर हो जाएंगे, लेकिन पोलन ग्रेन जो है वो ऑड वन हो जाएगा आपका, तो आंसर हो जाएगा पोलन ग्रेन या परागकण। Structure made up of sphingolipid, sphingolipid से माइलिन आच्छद बनती है, बिल्कुल आप लोगों को डायरेक्ट याद रखना है। जब हम डायग्राम बनाते हैं एक नर्व सेल का, तो आपको पता ही है इस नर्व सेल में यहाँ पर एक्सॉन के ऊपर माइलिन आच्छद पाई जाती है। ये माइलिन आच्छद जो है या माइलिन शीथ जो है वो एक विशेष प्रकार की कोशिकाओं स्वान सेल्स के द्वारा सिक्रेट की जाती है। तो ये स्वान सेल्स भी आप याद रखेंगे कि माइलिन आच्छद जो है वो स्वान सेल के द्वारा सिक्रेट की जाती है और एक्सोन के ऊपर जहाँ जहाँ पर माइलिन आच्छद नहीं होती है वहाँ पर नोड ऑफ रेनवियर पाया जाता है। तो ये बिल्कुल बेसिक चीज़ें हैं, आप लोगों ने पढ़ी हुई है छोटी क्लासों से। आगे हम क्वेश्चन नंबर सेवन देखते हैं। The cell secreting histamine, histamine का स्त्रवण करने वाली कोशिकाएं, तो हिस्टामाइन का स्त्रवण मास्ट कोशिकाएं करती है। डायरेक्ट आप लोगों को याद रखना है, मास्ट कोशिकाएं हिस्टामाइन का सिक्रेशन करती है। The edible part of mango is, तो मैंगो का डायग्राम यदि हम बनाएं तो आपको पता चलेगा कि मैंगो के अंदर जो बीज होता है और उसके बाहर एक आउटर फल भित्ति होती है और बीच में जो पार्ट येलोइश वो हम खाते हैं, यानी फ्लैशी मेसोकार्प हम खाते हैं, गुदेदार मध्य फल भित्ति हम खाते हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा गुदेदार मध्य फल भित्ति। The sedimentation coefficient of ribosomes found in bacteria is, bacteria में पाए जाने वाले राइबोसोम का अवसादन गुणांक क्या होता है? तो बैक्टीरिया जो है वो प्रोकैरियोटिक कोशिका है, मोनेरा का सदस्य, और प्रोकैरियोट्स में सेवेंटी एस प्रकार के राइबोसोम मिलते हैं जिसकी sub units fifty S plus thirty S होती है। तो सब यूनिट्स भी आप याद रखेंगे। और यूकैरियोट्स में अगर अपन बात करें तो एट्टी एस प्रकार के राइबोसोम्स पाए जाते हैं। What for pappus is found in Compositae? Compositae में पेपस किसके लिए पाया जाता है? तो कंपोजिटी में जो पेपस होता है वो पैरासूट लाइक होता है, पैरासूट जैसा आपको दिखाई देगा, और इसके नीचे यहाँ पर सीड होता है। बिल्कुल आप देखेंगे ये सीड को वायु के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने का साधन है, तो एयर डिस्पर्सल में ये मदद करता है। Haversian system is a salient feature of Haversian system जो है वो सिस्टम जो है वो केवल बोन्स ऑफ मैमल्स में, केवल स्तनियों की अस्थियों में ही देखा जाता है, केवल स्तनियों की अस्थियों में हेवर्सियन सिस्टम पाया जाता है। The site in ovule where funicle is attached, बीजांड का वह स्थान जहाँ से बीजांड वृंत जुड़ता है, बिल्कुल सिंपल सा प्रश्न है, उसको हम हाइलम या नाभिक कह देंगे। Which is called as triple vaccine, triple टीका आपका देखेंगे तो डीपीटी का हो जाएगा, डिप्थीरिया पर्टुसिस ट्यूबरकुलोसिस के लिए लगाया जाता है। तीन बीमारियों के लिए टीका है, इसलिए इसको ट्रिपल वैक्सीन हमने बोल दिया है। Sertoli cells are found in Sertoli की कोशिकाएं जो है वो टेस्टिज में पाई जाती है और इनका फंक्शन है स्पर्म को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करवाना, सर्टोली कोशिकाएं। डॉट्स प्रोग्राम कंसर्न विद, जो डॉट्स प्रोग्राम है वो टीवी में भी आता रहता है, इसका एड हम बाज़ारों में भी पोस्टर में देखते हैं। तो क्षय रोग के उन्मूलन के लिए डॉट्स प्रोग्राम चलाया गया है, जिसकी फुल फॉर्म होती है direct observation therapy short course.
जिसमें टीबी के मरीज को डायरेक्टली ऑब्जर्वेशन में रखा जाता है और उसका ट्रीटमेंट किया जाता है। The tidal volume in human being is, ज्वारीय आयतन जो होता है वो कितना होता है? ज्वारीय आयतन से हमारा तात्पर्य है कि लंग के अंदर कितनी एयर सिंपली हम ले रहे हैं और सिंपली हम उसे छोड़ रहे हैं, तो ये ज्वारीय आयतन हो जाएगा एक रेस्पिरेटरी साइकिल में। तो इसका वैल्यू होता है पाँच सौ M L, five hundred M L. Male के अंदर फाइव हंड्रेड एम एल होती है और फीमेल के अंदर अगर अपन टाइडल वॉल्यूम देखें तो फोर हंड्रेड एम एल होता है, थोड़ा सा कम होता है। तो मेल फीमेल में आप थोड़ा सा डिफ्रेंशिएट करेंगे, यहाँ पर पाँच सौ एम एल दिया हुआ तो अपने को पाँच सौ एम एल आंसर लगाना है। विशेष रूप से मेल और फीमेल में पूछा गया तो मेल के लिए पाँच सौ एम एल हो जाएगा और फीमेल के लिए फोर हंड्रेड एम एल हो जाएगा, थोड़ा कम होता है। The embryo sac of Pinus is, Pinus का भ्रूण कोश होता है। भ्रूण कोश की जगह यहाँ पर भ्रूण पोष होना चाहिए। इस प्रश्न को आरपीएससी ने डिलीट कर दिया था। तो एंडोस्पर्म अगर अपन देखें तो वो अगुणित हो जाएगा, हैप्लोइड हो जाएगा। और अगर एंडोस्पर्म एंजियोस्पर्म का पूछा जाता तो हम आंसर लगाते त्रिगुणित या ट्राइप्लॉइड। तो बिल्कुल आप लोगों को याद रखना है कि जिम्नोस्पर्म का जो एंडोस्पर्म होता है वो हैप्लॉइड होता है और एंजियोस्पर्म का जो एंडोस्पर्म होता है वो ट्राइप्लॉइड होता है। In human being sex of the offspring is determined by, छोटी क्लासों से हम पढ़ते आ रहे हैं कि ह्यूमन बीइंग के अंदर जो सेक्स डिटर्मिनेशन है वो फादर के लिंग गुण सूत्र के द्वारा किया जाता है, एक्स वाई क्रोमोसोम के द्वारा किया जाता है। When pollen tube enters through the integument it is called, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो देखो पोरोगेमी, पोरोगेमी से हमारा मतलब हो जाएगा कि जब पोलन ट्यूब जो है वो माइक्रोपाइल वाले रीजन से प्रवेश कर रही है तब हम इसे हम पोरोगेमी कहेंगे। जब वो चैलेजल एंड से प्रवेश कर रही है तब हम उसको चैलेजोगेमी बोल देंगे, और इंटेगुमेंट से प्रवेश कर रही है तो आपका आंसर हो जाएगा यहाँ पर मीजोगेमी। बिल्कुल आपको मीजोगेमी यहाँ पर आंसर लगाना है कि पोलन ट्यूब जो है अगर इंटेगुमेंट से एंटर करती है तो उसे हम मीजोगेमी कहेंगे। The correct statement for fertilizin is, fertilizin एक प्रकार की ग्लाइकोप्रोटीन है जो अंडाणु की सतह पर पाई जाती है, डायरेक्ट आंसर है। इसी प्रकार से एक एंटी फर्टिलाइजन प्रोटीन और होती है ग्लाइकोप्रोटीन जो कि स्पर्म की सरफेस पर पाई जाती है। तो दोनों आपको याद रखना है। In which the ovule is not covered by ovary, किसमें बीजांड अंडाशय से ढका हुआ नहीं होता, तो जिम्नोस्पर्म में जो बीजांड है वो अंडाशय से ढका हुआ नहीं होता है। काफ़ी सिंपल सा कैरेक्टर है जिम्नोस्पर्म का। Salient feature of bile juice is, bile juice का सेलाइंट फीचर हम देखें तो आपको बिल्कुल याद रखना है कि इसमें एंजाइम नहीं पाया जाता है। बाइल जूस का प्रमुख काम है इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट।
बाइल जूस फैट के इमल्सिफिकेशन में हमारी सहायता करता है और इसमें पित्तवर्णक बिलीरुबिन और बिलीवर्डिन पाए जाते हैं, लेकिन एंजाइम नहीं पाया जाता है। Podocyte cells are found in, podocyte cells आपकी बोमन कैप्सूल जो है उसके अंदर पाई जाती है नेफ्रॉन में, तो आपका आंसर हो जाएगा वृक्क, किडनी हो जाएगा आपका answer. Pneumotaxic centre is found in, तो न्यूमोटैक्सिक सेंटर पॉन्स में पाया जाता है, न्यूमोटैक्सिक सेंटर। अगर प्रश्न होता है रेस्पिरेटरी सेंटर तो आपका आंसर हो जाता है मेडुला ऑब्लोंगेटा, तो ये भी आप याद रखना, मेडुला ऑब्लोंगेटा में रेस्पिरेटरी सेंटर होता है और न्यूमोटैक्सिक सेंटर इसी के पास एक संरचना होती है छोटी सी पॉन्स, उसमें पाया जाता है। स्टील इंक्लूड, स्टील में हम पित्त और वेस्कुलर बंडल को इंक्लूड करेंगे, बाकी तीनों ऑप्शन में एंडोडर्मिस आ रही है तो एंडोडर्मिस जो है स्टील में इंक्लूड नहीं की जाती है। The placenta found in cow and goat is, cow में कोटिलोडनरी प्लेसेंटा या बीजपत्री अपरा मिलेगा। जोनरी प्लेसेंटा आपका डॉग एंड कैट में पाया जाता है, ये भी आप याद रख लेंगे। और योक्सेक प्लेसेंटा जो है वो मोनोट्रिम्स में, यूथीरियंस में मिलता है। तो काउ और गोट का प्लेसेंटा कोटिलोडनरी हो जाएगा, कोटिलोडनरी या कोटिलिडोनरी, बिल्कुल आप ध्यान रखेंगे, बीजपत्री अपरा। Which is called as reptile like mammal, सरीसृप नुमा स्तनी किसे बोलेंगे तो कंटकी या चिट्ठीखोर या स्पाइनी एंटीटर आपका रेप्टाइल लाइक मैमल हो जाएगा। The pith of the ground tissue is made up of, ground tissue या भरण उत्तक की पित्त जो है वो पेरेन्काइमेटस होती है, पेरेन्काइमा से बनी हुई होती है। डायरेक्ट आपको लर्न करना है, याद रखना है, बेसिक प्रश्न है। Oxyntic cell secrete, oxyntic cell को हम पैराइटल सेल्स भी बोलते हैं, जो कि आमाशय में मिलती है, और इसका प्रमुख फंक्शन है एच सी एल का, हाइड्रोक्लोरिक एसिड का सिक्रेशन करना। तो आंसर हो जाएगा आपका three. Which of the following are anticoagulants, प्रतिस्कंदक पदार्थों को आपको देखना है तो हिपेरिन हमारे अंदर होता है, प्रतिस्कंदक है। हिरुडीन जोंक के अंदर पाया जाता है। हिस्टामाइन एक वैसोडाइलेटर और सेरोटोनिन एक वैसो कंस्ट्रिक्टर है। तो आपका आंसर हो जाएगा A and B. Casparian strip is found in the cells of root की एंडोडर्मिस में कैस्पेरियन स्ट्रिप्स पाई जाती है, जिसके ऊपर सुबेरिन नामक एक मोमी पदार्थ का जमाव होता है। How much urea is excreted by a healthy person per day, एक स्वस्थ मनुष्य प्रतिदिन में कितनी यूरिया उत्सर्जन करता है? तो लगभग इसका आंसर आपको लगाना है पच्चीस से पचास ग्राम तक, यानी इस रेंज में हमारा चालीस आंसर आ रहा है तो चालीस ग्राम आप आंसर लगा देंगे।
Y chromosome comes in which of group chromosome, human chromosome, मनुष्य गुणसूत्रों के किस समूह में वाई क्रोमोसोम आता है? तो जो आपका वाई क्रोमोसोम है वो जी समूह में आता है। डायरेक्ट आपको याद रखना है। Azolla is an example of pteridophyte. Azolla एक टेरिडोफाइट है और एजोला जो है वो एनाबिना के साथ एक सिम्बायोसिस संबंध बनाता है, सिम्बायोटिक संबंध बनाता है और वातावरण के नाइट्रोजन को नाइट्रेट में कन्वर्ट करने का काम करता है, यानी पौधों के लिए काफ़ी लाभदायक है azolla. H I V virus is a retrovirus, R N A virus, D N A virus, S T L V three. तो ये डी एन ए वायरस नहीं होता है, ये रॉन्ग हो जाएगा, बाकी ये तीनों सही हो जाएंगे क्योंकि ये रेट्रोवायरस भी है, आर एन ए वायरस भी है और इसका पुराना नाम एस टी एल वी थ्री है। तो ए बी डी आपका आंसर यहाँ पर आपको लगा देना है। फिर आप देखिए androgen hormone is secreted by androgen, testosterone भी हम बोलते हैं, तो लेडिग कोशिकाओं के द्वारा सेमिनिफेरस ट्यूबुल्स जो वृषण है वहाँ पर ये पाई जाती है और एंड्रोजन मेल हार्मोन का सिक्रेशन करवाएगी। One of the following is a correct food chain. Food chain आपको देखनी है तो पहली गलत है, दूसरी गलत है, तीसरी गलत है, चौथी बिल्कुल करेक्ट। घास को टिड्डा खाएगा, टिड्डा को मेंढक खा जाएगा, मेंढक को सर्प खाएगा और बाज उसको उठा ले जाएगा। Vegetative reproduction in Cycas is by, Cycas में कायिक जनन बुलबुल के द्वारा होता है, डायरेक्ट आपको याद रखना है। The cause of labour pains, जो लेबर पेन होता है या प्रसव पूर्व पीड़ा होती है उसका कारण है ऑक्सीटोसिन। डायरेक्ट आपको आंसर लगा देना, ऑक्सीटोसिन लेबर पेन का कारण होता है, ऑक्सीटोसिन का ज़्यादा सिक्रेशन होना तो लेबर पेन चालू हो जाएगा। Scattered vascular bundle are the salient feature of the stem of which of the following. बिखरे हुए सेवन पुल निम्नलिखित में से किन से तन में मिलेंगे? मोनोकोट में मिलेंगे बिखरे हुए सेवन पुल, और एक रिंग में अगर सेवन पुल पाते हैं, पाए जाते हैं तो वो डाइकोट की विशेषता हो जाएगी। पिरामिड ऑफ एनर्जी, ऊर्जा का पिरामिड हमेशा सीधा होता है, ऑलवेज अपराइट। बिल्कुल बेसिक कंसेप्ट है कि ऊर्जा का पिरामिड हमेशा सीधा होता है। Which is called as three F hormone, flight, fight and fear. Flight, fight and fear जो हार्मोन है वो एपिनेफ्रिन या एड्रेनलिन को कहा जाता है, जो कि एड्रेनल ग्लैंड से सिक्रेट होता है। The cancer of mammary gland is known as carcinomas, याद रखेंगे। ल्यूकेमिया ब्लड कैंसर है, सार्कोमा आपका मसल्स का कैंसर है, मेलानोमा एक प्रकार का स्किन कैंसर होता है। तो मेमोरी ग्लैंड का जो कैंसर है वो कार्सिनोमाज के नाम से जाना जाता है। In which stage the colchicine inhibit mitosis. Colchicine, colchicine एक एल्कलॉइड है जो कि पॉलीप्लोइडी पैदा करता है, पॉलीप्लोइडी पैदा करता है प्लांट्स में, और ये माइटोसिस को मेटाफेज स्टेज पर ही इनहिबिट कर देता है। तो बिल्कुल आप लोगों को ध्यान रखना है, कोल्चिसिन is an alkaloid जो कि मेटाफेज स्टेज पर समसूत्री विभाजन को अरेस्ट कर देता है। Which secrete calcitonin, calcitonin hormone का स्त्रवण थायराइड की सी कोशिकाओं के द्वारा किया जाता है। थायराइड ग्लैंड के द्वारा ही कैल्सिटोनिन सिक्रेट किया जाएगा और इनकी सी कोशिकाओं के द्वारा यह सिक्रेट होता है। Histone protein are rich in arginine, lysine and histidine. तो ये एक क्षारीय प्रोटीन है, तो क्षारीय अमीनो एसिड इसमें मिलेंगे ऑर्जिनिन और लाइसिन। हिस्टोन प्रोटीन डीएनए के साथ पाई जाती है। Desmosome is associated with desmosomes, animal cell adhesion या जंतु कोशिका आसंजन में डेस्मोसोम का रोल होता है। एनिमल टिश्यू में हम लोगों ने इसे पढ़ा भी है। DNA segment which participate in crossing over, DNA का खंड जो क्रॉसिंग ओवर में भाग लेता है, क्रॉसिंग ओवर रिकॉम्बिनेशन, उसे हम रिकॉन बोल देंगे, रेकॉन, रिकॉम्बिनेशन से रेकॉन बना है तो वो क्रॉसिंग ओवर में भाग लेने वाला डीएनए का सेगमेंट हो जाएगा। म्यूटेशन में म्यूटोन भाग लेगा और एक जीन को हम सिस्टोन कहते हैं, एक फंक्शनल जीन को हम सिस्टोन कहेंगे, और ओपेरॉन कंसेप्ट हम पढ़ते भी हैं। तो बिल्कुल आप चारों चीज़ें ध्यान रखेंगे। जीन रेगुलेशन का ओपेरॉन कंसेप्ट होता है। A couple has four girls, what is the probability of fifth child to be a son? बिल्कुल फिफ्थ चाइल्ड सन होने की प्रोबेबिलिटी फिफ्टी परसेंट रहेगी, फिफ्टी परसेंट वापस गर्ल हो सकती है और फिफ्टी परसेंट सन हो सकता है, आधा आधा परसेंट रहेगा। A double standard DNA has eighteen percent cytosine, the percentage of other bases will be. तो हमें पता है कि साइटोसिन जो है वो गोइनिन के साथ बॉन्ड बनाता है, यानी आपका एटीन परसेंट साइटोसिन है तो गोइनिन भी एटीन परसेंट हो जाएगा, और एडेनिन और थाइमिन आपस में बॉन्ड बनाते हैं। तो यहाँ से आप देखेंगे कि हंड्रेड में से अगर अपन थर्टी सिक्स माइनस कर दें तो आपका यहाँ पर बच जाएगा फोर एंड सिक्स, और इसका फिर आप आधा कर दीजिए थर्टी टू, यानी थर्टी टू ही आपका ए होगा और थर्टी टू ही आपका टी होगा। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा, आप देखेंगे तो थर्ड वाला, बिल्कुल चारगाफ का एक रूल होता है, वो चारगाफ का रूल लगाकर आप इसे सोल्व कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा प्रश्न है। Which of the following has no DNA, निम्न में से किसके अंदर डीएनए नहीं मिलेगा? तो आप देखेंगे तो ई न्यूक्लिएटेड एग जिसमें केंद्रक को निकाल दिया गया, तो हमें पता है डीएनए केंद्रक में होता है और परिपक्व स्तनीय आरबीसी में केंद्रक होता ही नहीं है, तो इसका आंसर वन और टू होना चाहिए। बिल्कुल दोनों में डीएनए नहीं मिलेगा।
तो आपका आंसर हो जाएगा केंद्रक विहीन अंडाणु में भी डीएनए नहीं मिलेगा और परिपक्व स्तनी की आरबीसी में भी नहीं मिलेगा। अंडाणु में जब केंद्रक होता है तब उसमें डीएनए पाया जाता है, बिल्कुल, तो आप ध्यान रखेंगे। अगर ये प्रश्न इस प्रकार से पूछा जाता कि शुरू से ही डीएनए किसके अंदर प्रेजेंट नहीं होता है, तो फिर उसका आंसर आप लगा देते परिपक्व स्तनी में कभी डीएनए प्रेजेंट होता ही नहीं है, क्योंकि केंद्रक वहाँ पर होता ही नहीं है। एक दंपति जिसका रक्त समूह ए बी और ओ है ने एक लड़के को गोद लिया, बाद में उनके जुड़वा बच्चों को जन्म हुआ। गोद लिए गए लड़के का रक्त समूह क्या है? तो हम इस प्रश्न का आंसर नहीं दे सकते क्योंकि ये प्रश्न जो है सही ढंग से नहीं पूछा हुआ है, तो आरपीएस ने भी इसे डिलीट कर दिया था, बिल्कुल आप देखेंगे। Cumin and coriander are spice yielding plants, in both fruits are used. जीरा और धनिया मसाला देने वाले पादप दोनों में फल का उपयोग होता है। यस, तो दोनों ही कथन सत्य है, both statements are correct. Match the and select correct, आपको मैच करना है, तो जब आप मैच करेंगे तो आरपीएस ने भी इस प्रश्न को डिलीट किया है क्योंकि यहाँ पर कुछ गड़बड़ी है। तो अपन डायरेक्ट देख लेते हैं कि एपिथेलियोकोरियल जो प्लेसेंटा है वो यहाँ पर किन्हीं में भी नहीं मिलता है। और यदि हम देखें एपिथेलियोकोरियल प्लेसेंटा तो ये सुअर में, घोड़े में, मार्सुपियल्स में और लीमर्स में पाया जाता है। एपिथेलियोकोरियल पिग्स में, हॉर्सेज में और मार्सुपियल्स में मिलता है, तो ऑप्शन में है नहीं। हीमो एंडोथीलियल की अगर हम बात करें तो हीमो एंडोथीलियल जो प्लेसेंटा है वो चूहे और खरहे में पाया जाता है। हीमोकोरियल मैन और मंकी में मिलेगा, बिल्कुल याद रखेंगे, और सिंडेस्मोकोरियल काऊ और गोट में पाया जाता है। डॉग और कैट में एंडोथीलियोकोरियल प्लेसेंटा होता है, तो यहाँ पर ऑप्शन में नहीं है, तो ये भी आप याद रखेंगे। वापस बता देता हूँ मैं, हीमो एंडोथीलियल जो है वो रेबिट और रेट में मिलेगा, हीमोकोरियल मैन और मंकी में मिलेगा, सिंडेस्मोकोरियल काऊ और गोट में मिलेगा, और एपिथेलियोकोरियल लीमर्स में, घोड़ों में और सुअर में पाया जाता है। और डॉग और कैट में जो आपका मिलता है वो मिलेगा एंडोथीलियोकोरियल प्लेसेंटा, डॉग और कैट में एंडोथीलियोकोरियल प्लेसेंटा पाया जाता है।
The disease caused by the use of chemical fertilizers, रासायनिक खादों के उपयोग से होने वाला रोग है, तो मिथेमोग्लोबिन आप याद रखेंगे क्योंकि मिनामाटा एच जी मरकरी से होता है, इटा इटाई कैडमियम से होता है, सिकल सेल एनीमिया आयरन की कमी से होता है। या सिकल सेल एनीमिया में आप बता सकते हैं कि जो बीटा ग्लोबिन चेन है उसकी सिक्स पोजीशन पर वेलिन की जगह ग्लूटामिक एसिड आ जाता है, उससे आपका सिकल सेल एनीमिया होता है। The cause of chlorosis in plants, इसको भी आरपीएससी ने डिलीट किया है। इसका आंसर डेफिशिएंसी ऑफ एमएन भी हो सकता है और डेफिशिएंसी ऑफ एमजी भी हो सकता है। The primary receptor of CO two in C three plants, C three plants में primary receptor R U B P होता है जो कि पाँच कार्बन वाला मॉलिक्यूल है, और सी फोर प्लांट में अगर पूछा है तो आप सी फोर प्लांट में पी पी लगा देंगे, phosphoenol pyruvate. The R Q of oxalic acid, oxalic acid का आर क्यू जो होता है आप देखेंगे इज ग्रेटर देन वन होता है, तो इज ग्रेटर देन वन में आप चार लगा देंगे। ऑर्गेनिक एसिड या ऑक्सैलिक एसिड का जो रेस्पिरेटरी क्वोशेंट है, श्वसन गुणांक। Correct statement for A B A, abscisic acid के लिए करेक्ट स्टेटमेंट आपको देखना है। It is a natural growth inhibitor hormone, बिल्कुल सही है, ओनली ए हो जाएगा क्योंकि ये गैसियस हार्मोन नहीं होता, गैसियस तो इथाइलिन होता है। Ethylene is a gaseous plant growth regulator. The area where two ecosystem overlap each other, तो उस एरिया को हम इकोटोन बोलेंगे, संक्रामिका कहेंगे, जहाँ पर दो इकोसिस्टम आपस में ओवरलैप होते हैं। नीचे किसी भी स्पीसीज का एक हैबिटेट में फंक्शनल रोल है उसे हम नीचे कहेंगे, तो बिल्कुल आप इकोटोन यहाँ पर ध्यान रखेंगे। The gases associated with green house effect, C O two, N two O, chlorofluorocarbon, C H four और वाटर वेपर, ये सब आप याद रखेंगे कि ये ग्रीन हाउस इफेक्ट को बढ़ाती है। हार्मोन हेल्प्स इन पार्चुरेशन, शिशु जन्म में सहायक हार्मोन एक तो ऑक्सीटोसिन है और एक रिलैक्सिन है, तो आपका आंसर हो जाएगा and C. Organelles which are found in the mid piece of sperm, sperm के मिड पीस में आपको माइटोकॉन्ड्रिया और सेंट्रियोल दिखाई देंगे। बिल्कुल मिड पीस में एटीपी बनाने वाला आपका माइटोकॉन्ड्रिया होता है और सेंट्रियोल यहाँ पर मिलेगा। Thirty two cells of embryo will be formed by, तो thirty two cells of embryo बनाने के लिए पाँच तो उसमें विदलन विभाजन हो जाएँगे, बिल्कुल आप देखेंगे, और इकतीस समसूत्रण हो जाएँगे, थर्टी वन माइटोसिस, तो डायरेक्ट आपको फोर्थ आंसर लगा देना है।
The embryo with blastopore is called, blastopore के साथ एम्ब्रियो को हम गैस्ट्रुला कहेंगे, कंफ्यूज नहीं होंगे, ब्लास्टुला आंसर नहीं जाएगा, गैस्ट्रुला जाएगा कि एम्ब्रियो जो है वो ब्लास्टोपोर के साथ क्या कहा जाएगा, तो गैस्ट्रुला कहा जाएगा उसे। Which egg bears micropyle, micropyle centrolecithal egg में मिलता है, इंसेक्ट के एग में पाया जाएगा। ग्रिगेरियस यूथिचारी और क्रेपस्क्यूलर संध्याचर प्राणी जो समल भोजिता अपने ही मल को खाता है, कॉप्रोफेगी दर्शाता है, वो रेबिट हो जाएगा आपका। Excretory structure of Ascaris is H shaped होता है, एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर एस्केरिस में एच आकार का पाया जाता है, डायरेक्ट आपको याद करना है। The correct statement for contractile vacuole of amoeba, amoeba के कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल या संकोचनशील रिक्तिका के लिए क्या कथन सही है? तो इसमें आप देखेंगे तो डायस्टोल धीरे धीरे होता है और सिस्टोल अचानक हो जाता है। डायस्टोल से हमारा मतलब है कि अमीबा के साइटोप्लाज्म से जो इसकी कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल है वो धीरे धीरे पानी को अपने अंदर खींचती है और फूलती है, तो डायस्टोल धीरे धीरे होगा। और जब ये अपशिष्ट पदार्थों को छोड़ने के लिए इसकी मेम्ब्रेन के पास आती है तो अपशिष्ट पदार्थों को छोड़ देगी, तो सिस्टोल अचानक हो जाता है, फटाफट से ये छोड़ देगी। तो बिल्कुल आप ध्यान रखेंगे, सिस्टोल अचानक होता है यहाँ पर और डायस्टोल धीरे धीरे होता है। फीताकृमि में ग्रेविड प्रोग्लोटिड का अलग होना क्या कहलाता है? तो ग्रेविड प्रोग्लोटिड मतलब जो परिपक्व खंड है फीताकृमि में वो अलग हो जाते हैं, इसे हम एपोलाइसिस कहेंगे। डायरेक्ट आप याद रखेंगे, टीनिया सोलियम के अंदर ये प्रक्रिया पाई जाती है। The total number of longitudinal muscle cell in the body of body wall of Ascaris, तो एस्करिस के देह भित्ति में अनुलंब पेशी कोशिकाओं की कुल संख्या 600 होती है। डायरेक्ट आपको आंसर लगा देना है। Cantharidin is obtained from, economic importance से आया है ये प्रश्न, तो ब्लिस्टर बीटल से कैंथरिडिन प्राप्त किया जाता है और इससे ऑयल बनता है जो कि हेयर लॉस या सफ़ेद बालों को काला करने में या बालों की जो देखभाल करने में ये ऑयल काफ़ी कारगर है। बाद, बाज़ार में कैंथरिडिन ऑयल के नाम से ये मिलता है, ब्लिस्टर बीटल से ये प्राप्त होता है। Which pair is not correct? Apiculture मधुमक्खी को हम कहेंगे, सेरिकल्चर रेशम कीट पालन, पिसिकल्चर में फिशेज आएगी, पर्ल ऑयस्टर नहीं आता है, वर्मीकल्चर में केचुआ आएगा। तो ये आपका थर्ड आंसर हो जाएगा, ये करेक्ट नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सी आनुवंशिक रूपांतरित किस्मों को वृहद स्तर पर उगाया जाता है? Which of the following GM varieties are now being cultivated widely? तो जीएम वेराइटीज में कॉटन और सोयाबीन को वाइडली लगाया जाता है, वृहद स्तर पर उगाया जाता है। बिल्कुल आप डायरेक्ट इसको याद रखेंगे, cotton and soybean. The floral formula of family Poaceae, तो इस प्रश्न को भी आरपीएससी ने डिलीट किया है, लेकिन यदि हम फ्लोरल फॉर्मूला की बात करें तो ब्रैक्टिएट, ब्रैक्टोलेट और त्रिज्या सम्मित और एक व्यास सम्मित यहाँ पर आ जाएगा। और यहाँ पे लोडिक्यूल्स मिलते हैं पेपस के रूप में ए थ्री और सुपीरियर ओवरी होती है त्रिअंडपी। तो ये वाला आपका आंसर यहाँ पर राइट हो जाएगा, नंबर फर्स्ट वाला। थोड़ा सा यहाँ पर इसमें रॉन्ग चीज़ लिखी हुई है तो आरपीएससी ने इसको डिलीट किया है, आपका आंसर लगभग फर्स्ट वाला हो जाएगा। निम्नलिखित में से सही क्या है? तो सही आप देखेंगे तो जो कोरोला है उसे हम पिटल्स भी बोलते हैं, तो फोर फ्यूज्ड पिटल्स को इस तरह हम दिखाएंगे, ओनली सी आपका आंसर हो जाएगा। एरिस्टोटल लैंटर्न एक चवर्णक उपकरण है, चवर्णक मतलब चबाने के काम करने वाला या मुंह में पाया, पाया जाने वाला, या सी अर्चिन में दिखाई देता है। और इकाइनोडर्मेटा की इकाइनोइडिया क्लास में यह पाया जाएगा, सी अर्चिन। केचुए, स्क्लेरोपेंड्रा और कॉकरोच में क्या समानता है? तो इनमें वास्तविक विखंडन और द्विपाद समिति मिलेगी। केचुआ आपका ओलिगोकीटा का सदस्य है, यानी एनेलिडा है, स्क्लेरोपेंड्रा और कॉकरोच आपका ऑर्थोपोड है, तो दोनों में ये समानता होती है कि इनमें मेटामेरिक सेगमेंटेशन मिलता है और बायलैटरल सिमेट्री पाई जाती है। Water vascular system is an salient feature of water vascular system केवल और केवल इकाइनोडर्मेटा में मिलता है, तो आपका आंसर हो जाएगा ओनली सी। हिंदी में जो ऑप्शन है उसमें ओनली सी नहीं है, तो इसलिए इसे आरपीएससी ने डिलीट किया है। आपका आंसर हो जाएगा ओनली सी। और एक चीज़ आप यहाँ पे ध्यान देंगे कि अगर हिंदी में कोई चीज़ रॉन्ग होती है तो उसका इंग्लिश वर्जन राइट माना जाता है, तो इसका आंसर आप ओनली सी लगा देंगे। Biradial animal which bears lasso cells, lasso cells जो है वो टीनोफोरा के सदस्यों में मिलती है, और टीनोफोरा के सदस्य आपके बेरोई और टीनोप्लाना, ए और सी आपका आंसर हो जाएगा। टीनोफोरा के सदस्यों में लेजो सेल्स पाई जाती है, जिन्हें हम सी वॉलनट के नाम से भी जानते हैं। बक्कल डायवर्टिकुलम और प्रोबोसिस ग्लैंड, तो बिल्कुल आपको दिमाग में आ जाना चाहिए कि बेलोनोग्लोसस का आंसर हो जाएगा बक्कल डायवर्टिकुलम, जिसे नोटोकोड का पूर्वगामी माना जाता था, और प्रोबोसिस ग्लैंड शुंड ग्रंथि जो कि यहाँ पर एक्सक्रेशन का काम करती है, तो बेलोनोग्लोसस यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा। Tree placenta is found in वास्तविक अपरा, ट्री की जगह यहाँ पर ट्रू आना चाहिए, बिल्कुल ट्रू प्लेसेंटा जो है यूथीरियन में मिलेगा, केवल यूथीरिया के सदस्यों में ट्रू प्लेसेंटा पाया जाता है।
शिशु जन्म के पश्चात स्तन ग्रंथियों से दूध स्त्रवण को कौन प्रेरित करता है? तो शिशु जन्म के पश्चात स्तन ग्रंथियों से दूध स्त्रवण को प्रोलैक्टिन हार्मोन प्रेरित करता है। सॉरी, आप यहाँ पर आंसर लगाएंगे प्रोलैक्टिन, फर्स्ट वाला। मिल्क इजेक्टिंग हार्मोन या milk secreting hormone. Milk ejecting hormone अगर आपसे पूछा है तो आप लगाएंगे ऑक्सीटोसिन, और मिल्क सिक्रेटिंग पूछा है तो आप लगाएंगे prolactin. Rate of cleavage proportional to one upon amount of yolk, तो ये बालफोर का नियम है कि विदलन की दर जो है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है पीतक की मात्रा के। जीवों के नामकरण पद्धति से संबंधित है विटाकर और स्ट्रिकलैंड। स्ट्रिकलैंड विटाकर ने पांच जगत प्रणाली दी थी, स्ट्रिकलैंड ने ट्राइनोमियल सिस्टम दिया था, तो दोनों ही हो जाएगा, दोनों A and B. Match and choose the correct, तो एविज में एक अंडाशय होता है, मैमल्स में कार्पस कैलोसम पाया जाता है, एम्फीबियंस में थ्री चैम्बर्ड हार्ट होता है और इलास्मोब्रोंकम कार्टिलेजिनस फिशेस बोलते हैं। तो आपका आंसर हो जाएगा एम एस सी, बी में डी, सी में बी और डी में ए। रेट्रोग्रेसिव मेटामॉर्फोसिस यूरोकोर्डेटा के सदस्यों में मिलता है, प्रतिगामी कायांतरण, यानी इसमें जो कायांतरण मिलता है वो प्रतिगामी मिलता है, अग्रगामी नहीं मिलता है। यानी बनने वाला जो लार्वा से जो एडल्ट बनता है उसमें कायांतरण के बाद बहुत सारे लक्षण रिड्यूस्ड हो जाते हैं, लार्वा ज़्यादा विकसित होता है और एडल्ट कम विकसित होता है, इसे हम प्रतिगामी कायांतरण बोलेंगे, जो कि यूरोकोर्डेटा के सदस्यों में दिखाई देगा। अमीबा के लिए क्या करेक्ट है? तो अमीबा के लिए ये जूट्रोफिक होता है, लेंटिक होता है, एसेलुलर है, मोनेरा में नहीं आता है, प्रोटिस्टा में आता है, तो एबीसी इसके लिए करेक्ट हो जाएगा। शार्क और पायलट मछली नॉक्रेटिस के मध्य का संबंध कॉमनसेलिज्म का होता है, बिल्कुल, जिसमें शार्क मछली को कोई नुकसान नहीं होता है, लेकिन जो पायलट मछली है वो अपने आप को प्रीडेटर से बचा लेती है। मिनेमेटा डिजीज का कारण बिल्कुल आप लोगों को देखना है, एच जी की अधिकता, एक्सेस और कैडमियम से इटाई इटाई रोग होता है, ये भी आप ध्यान रखेंगे, ये भी काफ़ी बार पूछा गया प्रश्न है। The percentage of stomatal transpiration, तो 80 से 90% जो ट्रांसपिरेशन होता है वो स्टोमेटल या रंध्रों के द्वारा ही होता है। Water potential and osmotic potential of pure water, pure water का जल विभव और परासरण विभव दोनों ही जीरो होते हैं, शून्य शून्य आपको आंसर लगा देना है। The edible part of the coconut, coconut का हम सीड और भ्रूणपोष खाते हैं।
The polar body form during oogenesis haploid. Polar body oogenesis के दौरान जो बनती है वो हैप्लॉइड होती है। अंडजनन में निर्मित ध्रुवीय काय हैप्लॉइड पाई जाएगी। The division in cleavage is, cleavage के डिवीजन में माइटोसिस में वृद्धि प्रावस्था जो होती है वो अनुपस्थित होती है, तो आपका आंसर हो जाएगा mitosis without growth phase. The unit of compound eye in of cockroach, cockroach के संयुक्त नेत्र की इकाई ओमेटिडियम, डायरेक्ट आपको आंसर लगाना नेत्रांशक। हेक्साकेंथ, ऑन्कोस्फीयर, इस प्रकार के लार्वा फीताकृमि में दिखाई देते हैं। और लिवर फ्लूक में आपका cercaria, miracidium larva, redia larva दिखाई देता है। Choose the correct statement. अधिकतम रसारोहण दिन के समय होता है, यही करेक्ट है, तो बिल्कुल आपको ये लगा देना है, बाकी के सब रॉन्ग है। Which is called as chimeric DNA. Chimeric DNA यानी आपने दो डीएनए या दो या दो से अधिक डीएनए को जोड़कर जो डीएनए बनाया है, तो पुनर्योगज डीएनए को हम रिकॉम्बिनेंट डीएनए को काइमेरिक डीएनए बोलते हैं। Which of the following are pulse plant, दालों वाले पौधे, पाइसम और विग्ना रेडिएटा, ये दोनों दालों वाले पौधे हैं, इनके बॉटनिकल नेम याद रखना है। Ovaries in earthworm are found in, earthworm में ओवरी तेरहवें खंड में मिलती है, बिल्कुल डायरेक्ट आपको आंसर लगाना है। चौदह से सोलह खंड में यहाँ पर क्लाइटेलम पाई जाती है, परियाणिका पाई जाती है। Guttation in plants occurs through, तो गटेशन हाइड्रोथोट्स या पत्तियों के जल रंध्रों के द्वारा होता है। डायरेक्ट आपको आंसर लगाना है, हाइड्रोथोट्स याद रखना है, वो गटेशन के लिए उत्तरदायी है, पत्तियों में पाए जाने वाले जल रंध्र बिंदु स्त्रवण के लिए उत्तरदायी है। Satellite DNA is useful tool, जो सैटेलाइट डीएनए उनमें पॉलीमॉर्फिज्म पाई जाती है और पॉलीमॉर्फिज्म का उपयोग हम डीएनए फिंगरप्रिंटिंग में करेंगे। वीएनटीआर आपको याद रखना है, वेरिएबल नंबर टेंडम रिपीट, तो ये फॉरेंसिक या न्यायालय विज्ञान में उपयोगी हो जाएगा आपका satellite DNA. In which segments of earthworm C T R absent, तो फर्स्ट में एब्सेंट होती है, लास्ट में एब्सेंट होती है और परियाणिका वाले खंडों में यानी चौदह पंद्रह सोलह में, तो आपका आंसर हो जाएगा ए बी डी। बिल्कुल आप लोगों को इसी तरह पढ़ाई करने के आपके दिमाग में बिल्कुल सारी चीज़ें क्लियर रहे और आप फटाफट से ऑप्शन लगा पाएँ। ऑप्शन लगाने के बाद आप वापस एक बार चेक करेंगे कि आपने सही लगाया है या गलत लगाया है। Match the following and choose the wrong, तो यहाँ पर आप देखेंगे रेबिट में लैरिंग्स मिलता है, पिजन में सिरिंग्स मिलेगा, फ्रॉग में वोकल सेक और कॉकरोच में एनल सर्काई। तो बिल्कुल आप लोगों का जो आंसर है वो हो जाएगा, रेबिट में आप लैरिंग्स लगाएंगे थ्री वाला आंसर हो जाएगा, बी में ए लगाएंगे, सी में डी लगाएंगे और डी में बी लगाएंगे।
निम्नलिखित में से किसको भारत का राष्ट्रीय जलीय प्राणी नाम दिया गया है? National aquatic animal of India, dolphin, Gangetic dolphin, dolphin को राष्ट्रीय जलीय प्राणी नाम दिया गया है। Electrons used in electron microscope are wavelength, उनकी वेवलेंथ बतानी है इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप में जो इलेक्ट्रॉन यूज्ड होते हैं। तो ये प्रश्न भी आरपीएससी ने डिलीट किया क्योंकि ऑप्शन में है ही नहीं, क्योंकि वेवलेंथ जो होती है पॉइंट फिफ्टी फोर एंगस्ट्रॉम के लगभग होती है, जो ऑप्शन में नहीं है। आप लोग याद रखेंगे। चूज द इनकरेक्ट पेयर, आपको इनकरेक्ट जो पेयर है वो चूज करना है। तो गेंडा काजीरंगा में नेशनल पार्क में आसाम में मिलेगा, हाथी पेरियार में मिलेगा केरल में, और कस्तूरी मृग केदारनाथ राष्ट्रीय उद्यान में, शेर सरिस्का में शेर नहीं टाइगर प्रोजेक्ट है ना, तो ये आपका गलत जोड़ा हो जाएगा। शेषाचलम जीवमंडल की स्थापना कहाँ और कब की गई? तो शेषाचलम जीवमंडल जो है वो आंध्र प्रदेश में 2010 में स्थापित किया गया था। सेरिसेलम भी से बोला जाता है, सेरिसेलम। और यहाँ पर सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व भी है, सबसे बड़ा नागार्जुना सागर सेरिसेलम टाइगर रिजर्व भी आप इसे याद रखेंगे, आंध्र प्रदेश 2010। When the project tiger was started in India, तो 1 अप्रैल 1973 काफ़ी इंपॉर्टेंट डेट है, ये प्रश्न भी बार बार पूछा जाता है, एक सौ पंद्रहवां भी आप याद रखेंगे। मैंने स्टार इंपॉर्टेंट के लिए लगाया है, डिलीट के लिए नहीं लगाया है, बिल्कुल आप ध्यान रखेंगे। 1 अप्रैल 1973। पद्धति जिसके द्वारा विभिन्न कोलाइडी पदार्थों को उनके मिश्रण से अलग किया जाता है वो पद्धति आपकी हो जाएगी इलेक्ट्रोफोरेसिस। प्रोटीन कोलाइडल नेचर के होते हैं और प्रोटीन, अ, डीएनए को हम इलेक्ट्रोफोरेसिस से पृथक करेंगे। Correct statement for TEM, transmission electron microscope के लिए करेक्ट क्या है? Electrons are used in place of light, बिल्कुल सही है। Electromagnetic lenses are used in place of glass lens, बिल्कुल सही है। सी वाला करेक्ट नहीं है तो ए भी आपका करेक्ट हो जाएगा। Object can be viewed directly by eyes, directly हम ऑब्जेक्ट को नहीं देख सकते। Correct for golden rice, beta carotene युक्त चावल, इसका रंग पीला होता है, यह एक जीएम, जीएम क्रॉप है, तो बिल्कुल आपका आंसर हो जाएगा ए बी सी। एक जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप है, येलो कलर का होता है, बीटा कैरोटीन यानी विटामिन ए इसमें मिलता है गोल्डन राइस में। One of the following is a diagnostic technique, TM और SEM, transmission electron microscope, scanning electron microscope, ELISA. तो एलिजा आपकी डायग्नोस्टिक टेक्निक है जिसे एड्स के परीक्षण में काम में लिया जाता है, एड्स के डायग्नोस में काम में लिया जाता है। बाकी टीएम और एसईएम आपके माइक्रोस्कोप हो गए, इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप हो गए। What is zymogen? Zymogen An active enzyme, inactive precursor proteolytic enzyme, ये इसका आंसर हो सकता है और एक फोर्थ भी हो सकता है। तो आरपीएससी ने इससे डिलीट किया है। वैसे जाइमोजन जो होते हैं वो एंजाइम की इनएक्टिव फॉर्म है। जैसे हम पेप्सिनोजन की बात करते हैं, पेप्सिनोजन वो एक प्रकार का जाइमोजन है जो कि इनएक्टिव है और एक्टिव इसे एस करेगा और एस इसे पेप्सिन में कन्वर्ट कर देगा। बिल्कुल आपको ध्यान रखना है, पेप्सिनोजन, पेप्सिनोजन एस आएगा और इसे एक्टिव कर देगा पेप्सिन में। तो ये इनएक्टिव एंजाइम का प्रिकर्सर होता है। तो इस प्रकार से डियर स्टूडेंट्स 120 प्रश्न जो बायोलॉजी से पूछे गए थे, बाकी के 30 प्रश्न साइकोलॉजी से पूछे गए थे। तो बायोलॉजी के प्रश्न ही मैं करा रहा हूँ। तो बिल्कुल आप लोगों को इन प्रश्नों को करने के बाद पता लगेगा कि आरपीएससी किस प्रकार के प्रश्न करती है और आपकी तैयारी को एक नई दिशा मिलेगी। बिल्कुल आप इन प्रश्नों को अच्छे से करिए, अपने दिमाग में बिठाइए। बहुत बहुत धन्यवाद।